वीडियो देखने से पहले न चैनल को सब्सक्राइब कर ले न क्योंकि इसके बहुत सारे और भी पार्ट्स आने वाले हैं और वीडियो के अपडेट्स के लिए मेरे को इंस्टाग्राम पे फोलो कर लो सभी के लिंक डिस्क्रिप्शन में दिये हैं तो दोस्तो आप सभी को पताई होगा हमारी जो सिरिस चल रही है फैरो वाली ये उसका नेक्स्ट पार्ट है अगर आपने अभी तक पिछले एपिसोड नहीं देखे हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिये हैं जाकर देख लो और इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत बुलना तो पिछले एपिसोड में आपने देखा कि काला दी गैंग्स्टर फैरो को रास्ते से हटाने के लिए एक बाबा के पास पहुँच जाता है वो एक खतरनाक चमतकारी बाबा है उसको बहुत से जादू आते है वो बाबा जादू से काला दी गैंग्स्टर की पतनी काली को भी जिन्दा कर देता है पर क्या आपको पता है जब बाबा जादू से काली को जिन्दा कर रहे थे उस टाइम उनसे मंत्र मारने में एक गलती हो गई और काली के साथ साथ गोल्डन मेन और सूखा गेंग्स्टर भी जिन्डा हो जाते है क्योंकि उनके लिंक कालादी गेंग्स्टर से थे पर अब आगे ये देखने में मज़ा आएगा कि इरेंगल की गद्धी पर कौन बैठेगा ये कहानी एकदम मिज़ापूर हो जा रही है हर कोई मिज़ापूर की गद्धी पर बैठना चाता है पर अभी इरेंगल की गद्धी कालादी गेंग्स्टर के पास है देखते हैं अब आगे क्या होगा उस तरफ लिविक में सुखा गेंग्स्टर और गोल्डन में की क्या खिष्री पक रही थी पर उससे पहले आपको ग्लॉग गेमिंग चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा मैंने तो सब्सक्राइब कर दिया है आप भी कर लो फिर साथ में वीडियो देखेंगे नहीं तो मैं रो पड़ूँगा यार तुम सब तो चीटिंग कर रहे हो यार ऐसा थोड़ी होता है एक बंदे के पीछे पड़े हो इतने देखो वाई दक्का मुकी ने चलेगी सबी लाइन लगा लो सबको कुछ ना कुछ मिलेगा ऐसे कैसे कुछ ना कुछ बहुत पैसे खाएं इस कारा दी यांगिस्टर ने हमारे अब एक एक पैसे वसूल करेंगे हम हमारी भी लड़ाई इसी नहीं करवाई है आज इसी की वज़ा से मेरे को रोड पर घूमना पड़ रहा है बागी सब तो ठीक है पर इस समूराई यहां किस हक से आ गया इसको दफा करो यहां से मैं डायमन वूमन की तरफ से हूँ चल चल निकल यहां से जाकर डायमन वूमन को बेच बागाओ है इसको यहां से सबसे बड़ा मैं हूँ तो मैं बताता हूँ मुझे एक बड़िया सी जगा चाहिए बिल्कुल साइलेंट जहां कोई मुझे डिस्टब ना कर सके तपस्या करते समये बाबा जी आपका इलाश तो है मेरे पास आपको बाद में देखेंगे नेक्श गबबर तुम बताओ क्या चाहते हो तुम मुझे अपना हिस्सा चाहिए रैंगल में जहां मैं कुछ भी करू तो किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए और रेड कमांडर को अपनी नोवो की पहाड़ी के उपर अली बिल्डिंग चाहिए बस और कुछ तो डिमांड नहीं है न कई दो दिन बाद फिर से यहां लड़ाई करने पहुच जाओ हां मेरी फेक्टरी के आसपाज भी मत भटकना कोई नहीं तो सबको पता ही है हमारा यूपी से है कट्टा भर देंगे खोपडिया में पता भी नहीं चलेगा तो साले जाकर यूपी पर कबजा करना यहां का है आयो तुम यहां पर सबके विचार सुनने के बाद अब हम इस नईने पर पहुचे हैं कि सबी रेंगल वासियों को धंटा कुछ नी मिलने वाला सब कालादी गेंग्षर का था है और रहेगा सब अपनी अपनी तश्रीफ उठाओ और दफाओ जाओ यहां से अबे ओ लाल उपरसाद यादो एक रैप्टा मारेंगे यहीं हग दोगे समझे चुपचा बटवारा करो इरेंगल का अच्छा तुम रह पट्टा मारोगे हम तुमारे चुतर पर पैन मारेगे तुम हगना मुतना सब यहीं पर कर दोगे सुनो फैरो और गबर तुमको आधा आधा एरेंगल तु नहीं मिल सकता पर तुम भी समझो इतने बंदों का एरिया एड़ेस्ट करना है तुम भी थोड़ा कॉंप्रमाइस कर लो यार फैरो तुम मिलिटरी वेस्ट में रहना चाहते हो तो टावर को छोड़कर बहुत बड और मुझे सिर्फ रहने के लिए मुझे तो मंजूर है और रेड कमांडर के लिए नोगो और उसकी पहाड़ी भी एड़ेस्ट कर दो सुनो बे अब उंगली पकड़कर सर पर मत चलो यहीं पटक के गोबी कोट देंगे समझे रेड कमांडर को नोगो की पहाड़ी वाली बि बाबा जी आपके लिए तो एकदब साइलेंट सी जगा है हम दिखाते हैं चलो जहां कोई नहीं आता अब शायंती से मेडिटेशन करना वहाँ पर ठीक है बेटा फिर मुझे वहाँ तक छोड़ा आओ यह देखो बाबाजी यह जगा आपकी है एकदम बड़िया हर्याली वाली चारो तरफ पेड़ है अगर बारिश वारिश आजा है ना तो यहाँ पर छोटी छोटी जोपड़िया भी बनी है उनमें जाकर चुप जाना ठीक है कोई काम हो तो आजाना बेटा यहीं पर ठीक है बाबाजी अब हम चलते हैं फिर मिलेंगे चलो भाई अब अपना एरिया भी फिक्स हो गया अब कोई रोकने टोकने वाला भी नहीं है धीरे धीरे रेट कमांडर के साथ मिलकर सेल्टर, मिल्टा, नोग उपर भी कबजा कर लेंगे अभी रेट कमांडर से मिलकर आता हूँ चलो यह कौन रोड के बीच में गाड़ी खड़ी करके खड़ा है फैरो तू? अब क्यो रास्तर रोके खड़ा है? क्या चाहिए तुझे? अभी तो सिरफ एरिया ही फिक्स हुआ है पर तुमसे बदला लेना तो अभी भी बाकी है बड़ी गोलिया मार रहे थे उस दिन तुम मेरे को गाड़ी आगे अड़ा रहे थे मेरी बाइक के तुमको डर नहीं लगा? वही फैरो हुम है जिसने तुमको टिड़ी बनाया था भूल गया क्या? भूला नहीं हूँ पर अब तेरा दादा आ गया एरेंगल में वो तेरी गोबी खोद देगा कौन दादा? साले मेरा कोई दादा नहीं है तो वो बाबा कौन था? वो तो बाबा ही था मेरा दादा थोड़ी है वो मुझे क्या पता? वो खुद ही बोल रहा था तेरा बाप का भी बाप हो में तो तेरे बाप का बाप तो तेरा दादा हुआ ना? अब इस साले चल भाग यहां से वापिस वापिस आया ना यहां तेरी हडिया तोड़ दूँगा दोनों व्रिज मेरे अंडर आते हैं अब चल भाग यहां से तुझे भी मैं देख लूँगा जल्दी कब उस डाइमड हूमेन को भी देखूंगा बड़ी कूदर ही थी वो भी सुखे क्या आलने तेरे हाँ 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 वधिया बाबे तू दासके में हाँ मोजा हो गिया हुंता हाँ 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 दोनों मर के भी वापिस आगे तुझे पता है ना कैसे आए हम वापिस आहो पता या बाबे पता आसा फैरो दे दादे दी महर बानिया कालीयी नुट जिंदा γιαंद डाइम गषल्द मंतर ना मारदा ए असी भी जिंदा नहीं हुंते हाँ यार सही गल है पर यार अपने भाई हेक्टर की बड़ी याद आ रही है यार हेक्टर नूँ वापिस ले आनदा भी प्लान हैगा मेरे कूल हैं सच्ची दस कैसे लाएगा सुन जिस बाब्बे तो ऐसी जिन्दा होया न उनूँ पैसे दा लालस देखे हेक्टर नूँ वी जिन्दा करवा लेने या ओ भाई क्या बात है चल फरी रैंगल में उस बाबा के पास चलते हैं उसका पता मैं निकलवा लूँगा एक समुराई नाम का टट्टू जाय बंदा है वहां पास ची जूसी में सारी ख़बर देटेता है में को पर साले सानू जिन्दा होय ता दो गंटे होया तेनू ओ समुराई कितो में लगया मरने से पहले वही ख़बरी था मेरा डैमन वोमन से रहता है वो अच्छा चालों चलिए बाबे को ले रैंगल छे बाबे के वे या तो यार कैसा लगा आजगा पार्ट अभी गे अभी कमेट करके बता दो और आगे आने वाले और भी बहुत सारे हमारे पार्ट बहुत ही खतरनाक होने वाली है सभी के वीच फाइट्स होने वाली है एक स्पोईलर मैं अभी दे रहा हूँ आप सभी को तो अभी के अभी इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ सेर कर दो और चैनल को कर दोisputescribe अगर आगे वाले पार्ट देखने हैं और यार इसका जो नेक्सиях पार्ट आएगा वह हमारे स्क्रीन पर आएगा आपको भी स्क्रीन पर जो सरकल दिखर रहा इस पर जाके subscribe कर दो हमारे सैकरण चैनल को उस पर आएगा हमारा next पार्ट और वीडियो में कैसे आना है और भी ब्याइंड दाचिंस जो चीजे रहती है अपडेट से रहते हो डालता हूं में इंस्टाग्राम पे इंस्टाग्राम पे मेरे को फॉलो कर लो लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको स्क्रीन पर दिख भी रहा होगा स्क्रीन सोट में और में डेली गाइज लोग को पर स्ट्रीम करते हों गर आप सभी को मेरे साथ खेलना है तो मेरे को लोग को पर फॉलो कर लो वहां पी आप मेरे साथ खेल सकते हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना फिर मिलेंगे नई वीडियो में